एक क्वेश्चंस जो करवाना है वो मैं करवा देता हूँ यहाँ पे। हालांकि पहले करवा रखा है ये क्वेश्चन, लेकिन थोड़ा कम पार्ट में करवाया हुआ है ये क्वेश्चंस। दैट इज आपका ये उत्कल कंस्ट्रक्शन। आज इसको मैंने होमवर्क भी दिया था, तो बताओ कितने बच्चों ने होमवर्क करा, ये किस किस का आंसर आया, जल्दी बताइए कितने बच्चों ने करा, किस किस का आंसर आ गया। आज इसके अंदर मैंने कहा था एक पार्ट मैं कराऊंगा, तो आज मैं वो पार्ट करा देता हूं आपको। Sir start please, start please, start हो गया। सर मैंने आंसर नहीं आया पर ठीक है, हालांकि ये क्वेश्चंस ऑलरेडी डला हुआ भी था, बट कोई बात नहीं, हम दोबारा कर लेते हैं इसको, ठीक है ना। डन। बहुत बच्चे कह रहे हैं कि सर डन हो गया, कुछ बच्चे अच्छे कह रहे हैं कि सर आंसर नहीं आया, कुछ बच्चे जो भी, तो एक बार फिर से कर लेते हैं और इस बार पूरा क्वेश्चंस करेंगे, इसके अंदर सारी बातों को देख लेंगे। चलिए सर, ये है contract account. सर क्वेश्चंस कहाँ मिलते हैं? आपके बुक में, आपके पास बुक होगी आ, महेश्वरी मित्तल की, तो आपको वहां पे सभी के सभी क्वेश्चंस दिख जाएंगे इजीली, ठीक है ना। आ, ठीक है सर, चलिए सर आ जाते हैं, चलिए कोई बात नहीं, क्वेश्चन पढ़ लें एक बार। क्या कहता है question? Utkal construction limited took a contract 2012 में। भैया उत्कल कंस्ट्रक्शन लिमिटेड ने 2012 में एक ठेकेदारी ले ली।
contract account क्या है? बेसिकली ठेकेदारी अकाउंट तो करेंगे हम। तो उत्कल कंस्ट्रक्शन ने 2012 में एक ठेकेदारी ले ली और कहता है भैया हम रोड बनाएंगे, और the contract price was estimated 10 lakh, और बोला भैया रोड जब बनाएंगे तो मुझे ये जो contract price होगा, यानी मैं ये रोड बना के तैयार कर दूंगा, लेकिन मेरा कीमत है इस रोड को बनाने का 10 लाख। एक रोड बनाने का कितना ले लिया? 10 lakh. Estimate cost completion would be 920, और मुझे अंदाजा है, ये मेरा मानना है कि भैया इसको बनाने में मेरा खर्चा कॉस्ट जो आएगा that is मैं 920 में बना दूंगा। तो आप मुझे बताओ अगर 10 लाख रुपए मैं किसी से लूंगा और मैं बोल रहा हूं कि मैं 9,20,000 में बना दूंगा, तो that is मेरा यहाँ पे 80,000 रुपए का एक तरीके से मेरा यहाँ पे प्रॉफिट हो सकता है। एस्टीमेट वर्ड को ध्यान दीजिएगा, एस्टीमेट मतलब ये हो सकता है, ऐसा नहीं कि हो जाएगा, मैं तो क्वेश्चन समझा रहा हूं अभी। एट द एंड 2012, तो भैया लास्ट के 12 में हो जाएगा। The company had received 360 representing 90% of work certified, और कंपनी ने कैश रिसीव कर लिया है, कैश रिसीव किया और वो किया 3,60,000, और बोल रहा है जो ये 3,60,000 है ये वर्क सर्टिफाइड जितना भी होगा ना उसका 90% है। यानी सपोज अगर मेरा वर्क सर्टिफाइड 100 रुपए है तो 90 रुपए मुझे कैश मिला है। इसका कहने का मतलब है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, ध्यान देना, अभी मैं बताऊंगा फिर से दोबारा। वर्क येट नॉट सर्टिफाइड, जिसको वर्क नॉट सर्टिफाइड बोलते हैं, तो दैट इज हमारा कितना है सर? 10,000, वर्क नॉट सर्टिफाइड। तो मैं साथ के साथ लिख लूं, यहाँ पे बाय साइड में लिख लेते हैं बाय वर्क इन प्रोग्रेस, ठीक है ना। वर्क इन प्रोग्रेस के अंदर आएगा सबसे पहले वर्क सर्टिफाइड, फिर आएगा वर्क नॉट सर्टिफाइड, ठीक है ना। अगर हम बात करें वर्क सर्टिफाइड की, तो मुझे बता दीजिए आप, वर्क सर्टिफाइड तो अभी पता नहीं चला, वर्क नॉट सर्टिफाइड कितना था सर? वर्क नॉट सर्टिफाइड 10,000 है। आगे चला जाए, एक्सपेंडिचर इनकर्ड 2012 में क्या क्या, मटेरियल 50,000, तो भैया मटेरियल खर्चा है टू में आ जाएगा, टू मटेरियल, मटेरियल कितने सर? 12,000 रुपये। इसके बाद टू में क्या आएगा सर, और क्या, लेबर, लेबर कितना है सर? सर लेबर का खर्चा है, मैंने शायद गड़बड़ कर दिया यहाँ, बारह हजार क्यों लिख दिया मैंने यहाँ पे, हमें क्या लिखना चाहिए था यहाँ पे, ये बारह हजार नहीं है, ये है पचास हजार और तीन लाख, पचास हजार, ये है पचास हजार और ये है तीन लाख, ठीक है। इसके बाद लेबर के बाद प्लांट, अब मुझे बताइए प्लांट तो यहीं लिखना होगा, प्लांट तो टू में ही आएगा, इस पे डेप्रीशिएशन लग के बाय साइड में लिखते थे, हमने सीखा था। तो प्लांट आ गया दैट इज हमारा कितने रुपए भाई, बीस हजार। मटेरियल कॉस्ट, अब पहले यहां तक, इसके बाद क्या कहता है मटेरियल कॉस्ट पांच हजार डैमेज्ड, मटेरियल कॉस्ट पांच हजार डैमेज का मतलब हो गया भैया नुकसान हो गया। अब नुकसान भी दो प्रकार के हैं, एक एबनॉर्मल लॉस हो सकता है, एक नॉर्मल लॉस हो सकता है। नॉर्मल लॉस जनरली हम यहाँ कंसीडर नहीं करते हैं, मैं पहले भी थोड़ा सा और एक्सप्लेन कर दूं। And dispose for one thousand, plant is construct, uh, plant is considered as a having depreciation पच्चीस परसेंट। कहता है सबसे पहले एक हमारा ना मटेरियल डिस खराब हो गया और उसको हमने कितने का बेच दिया साहब, एक हजार रुपए का हमने उसको बेच दिया। तो हमारा सिंपल सा फंडा होना चाहिए, कितने का बेचा नहीं बेचा वो अलग बात है, हमारा मटेरियल इधर से आ रहा है और जब भी मटेरियल का नुकसान हो जाए, मटेरियल के साथ कुछ ऐसी घटना घट जाए, तो हमें सिंपल से बात करना है सर, ज्यादा दिमाग नहीं लगाएंगे। बाय मटेरियल, बाय मटेरियल डैमेज, और सर पांच हजार हुआ तो मात्र पांच हजार लिख देंगे। सर जो हजार मिल गए तो इसको दिखाने के ना दो तरीके हो सकते हैं, डैमेज में मैं चार हजार लिख दूं और रिसीव में एक हजार लिख लूं, मुद्दा तो वही आ जाएगा कि आपने कितना दिखाया सर, पांच हजार रुपए आपने टोटल फॉर्मेट में दिखा दिया, दोनों तरीके से। लेकिन हम क्या कर रहे हैं, मटेरियल डैमेज सिर्फ पांच हजार दिखा रहे हैं। अब मैं बात कर रहा था दो तरीके के लॉस की, एक नॉर्मल लॉस एक एबनॉर्मल। और हालांकि डैमेज जो होता है जब कुछ ना बोला जाए तो आप इसको एज अ नॉर्मल लॉस मान के कर दो और बाई साइड में दिखा दो। अगर एबनॉर्मल लॉस होगा तो उस सिचुएशन के अंदर आपको पहले ही बताया था कि वो कॉस्टिंग का पार्ट नहीं होता है। समहाउ अभी नॉर्मल एबनॉर्मल एक अगला चैप्टर करेंगे ना प्रोसेस, वहां बहुत अच्छे से समझ जाएंगे। अभी फिलहाल के लिए हमें क्या पता है कि कोई भी मटेरियल डैमेज होगा उसके रिस्पेक्ट में हमें कोई भी पैसा मिलता है तो उसे इग्नोर करना है, हमें जितने का मटेरियल डैमेज है जस्ट बाय साइड में दिखा के खत्म करना है। सेम ऐसे कोई प्लांट डैमेज होगा उसके रिस्पेक्ट में कुछ पैसा मिल जाए स्क्रैप में तो उसको नहीं लिखना, बाय साइड में लिख के क्या करना है, खत्म कर देना है। ठीक है, Very very good evening sir, ten year का सॉल्यूशन प्रोवाइड करा दीजिए कंटेंट में। ओके, किसी बच्चे का अभी तक सर लाइव क्लास के लिए मैसेज भी नहीं आया आज मेरे पास। अभी कुछ दिनों तक दिक्कत है, जो टाइमिंग हम टीचर्स ने डिसाइड किया है कि जो शेड्यूल का टाइमिंग आपको दिया गया है उस टाइम पे आप आ जाइए एप्लीकेशन पे, आप उस टाइम पे क्लास ज्वाइन कर लीजिए। जैसे ही ये सारी चीज़ें एक वीडियो में बना दूंगा कि कैसे नोटिफिकेशन ऑन करना है सेटिंग में जाके, फिर आप वैसे कर लेना, फिर आपको आने लगेगा। चलिए सर आगे आ जाइए, आगे बढ़ जाएं सर, बढ़ जाते हैं। कहता है भैया आप ना प्लांट के ऊपर डेप्रिसिएशन लगाओ, तो आपको बड़ी सिंपल सी बात है, जब आप प्लांट पे डेप्रिसिएशन लगाओगे तो बाय साइड में आपका आएगा क्लोजिंग बैलेंस, क्लोजिंग बैलेंस, और जो क्लोजिंग बैलेंस आएगा एक तो आएगा प्लांट का और एक शायद मटेरियल का दे रखा हो तो आ जाएगा, नहीं दे रखा तो नहीं आएगा, क्वेश्चन में नहीं दे रखा material. Prepare contract Utkal construction के लिए नहीं दे रखा, तो आप बताइए मुझे प्लांट कितना आएगा, कौन बच्चा बताएगा यहाँ प्लांट कितना आएगा? मैं आपका वेट कर रहा हूँ। बीस हजार का प्लांट था और सवाल ने कहा कि इस प्लांट के ऊपर कंसिडर करें आप कितने परसेंट डेप्रीशिएशन, पच्चीस परसेंट का इस पे डेप्रीशिएशन लगेगा। तो मुझे बताइए प्लांट कितना लिखूं मैं, बताइए मुझे प्लांट कितना लिखा जाएगा, जल्दी जल्दी कमेंट में जवाब दीजिए कितना लिखा जाएगा। तो सर अब ये जैसे मैं लिख रहा हूं ये प्लांट का कुछ कैलकुलेशन बनेगा, दैट इज आपका आ जाएगा पंद्रह हजार। किसी स्टूडेंट को यहां तक कोई डाउट? पंद्रह हजार। अर्नब ने बताया सर पांच हजार। नहीं नहीं, पांच हजार नहीं लिखना, हमें लिखना क्या है, डेप्रिसिएशन माइनस करने के बाद की वैल्यू, ठीक है ना, जैसे मैंने यहां दिखाया, इसलिए मैंने जानबूझ के पहले ये लिखा था कि बच्चे समझे ये आएगा, बीस में से ये चीजें तो माइनस हो जाएंगी, समझे आप। पच्चीस परसेंट वाली लाइन समझा दीजिए, बिल्कुल साफ साफ लाइन है पच्चीस परसेंट वाली। यहां से प्लांट इज कंसीडर, प्लांट को कंसीडर करना है हैविंग डेप्रिशिएटेड बाय पच्चीस परसेंट। कहने का मतलब है आपके पास अगर कोई प्लांट है तो उस प्लांट के ऊपर आपको पच्चीस परसेंट डेप्रिसिएशन के हिसाब से चलना है। तो मेरे पास अगर मैं प्लांट की बात करूं तो प्लांट कितने का था सर, बीस, इसके ऊपर पच्चीस परसेंट डेप्रिसिएशन लगाने के बाद बैलेंस आ गया। और जो नए बच्चे हैं वो पहले पुराने वीडियो देखेंगे तो आगे क्लियर समझ में आएगा। किसी स्टूडेंट को कोई डाउट है तो बता दीजिए।
किसी स्टूडेंट को कोई डाउट? नो सर। चलिए आगे पढ़ लें क्वेश्चन को, इंपॉर्टेंट लाइन पढ़ने जा रहा हूं मैं क्वेश्चंस का। क्वेश्चन कहता है prepare a contract account 2012 in the books of Utkal construction limited, also show, ये लाइन बड़ा इंपॉर्टेंट है, also show all possible figure that can be reasonable credit profit and loss account in respect of contract. मतलब यहाँ पे कितने ऐसे चांसेस बनते हैं, कितने तरीके से आप प्रॉफिट को बना सकते हो यहाँ पे एक अपना हिसाब किताब लगा के, तो उसके हिसाब से जितने पॉसिबल बनते हैं वो सब मुझे बताइए, क्वेश्चन का कहना है। चलो सर बता देंगे, कोई बड़ी बात नहीं है यहाँ पे। अब आगे आ जाते हैं सर, हमारा वर्क सर्टिफाइड तो नहीं पता, लेकिन क्वेश्चन ने क्या कहा था? क्वेश्चन ने कहा था सर आपका वर्क सर्टिफाइड पता है क्या होगा, कैश रिसीव का 90%। अब मैं एक सिंपल सा जवाब आपसे पूछना चाहता हूं, मान लो मुझे जवाब देना, मैंने कहा मैंने कैश रिसीव किया है, कैश रिसीव किया है नब्बे रुपए, और ये ना हमारा 90% है, ये कितने परसेंट है, 90% किसका, वर्क सर्टिफाइड का। तो मुझे बता दो वर्क सर्टिफाइड कितने रुपए होंगे, जल्दी जल्दी कमेंट में जवाब दे दो कि मेरा वर्क सर्टिफाइड कितने रुपए होगा। फटाफट जवाब दे दो, मेरा वर्क सर्टिफाइड कितने रुपए होगा, जल्दी जल्दी जवाब दे दो। सर हजार का क्या करना है, हजार का कुछ नहीं करना क्योंकि वो कैश टर्म्स में मिला है, हमने पूरे मटेरियल की कॉस्टिंग ही बाय साइड में दिखानी चाहिए। मानसी का कहना है सर नब्बे रुपए, मैंने कहा है नब्बे रुपए तो मुझे मिल गया है, नब्बे रुपए तो मिल गया है, रुपीस के टर्म्स में नब्बे तो मिल गया है, और ये नाइन्टी परसेंट वर्क सर्टिफाइड को रिप्रेजेंट करता है। तो मुझे बताइए वर्क सर्टिफाइड कितना हुआ, जल्दी जल्दी बताइए वर्क सर्टिफाइड कितना हुआ। आफरीन का कहना है सर दस हजार होगा। दस हजार, मैं सौ रुपए बात कर रहा हूं, यहाँ पे सौ रुपए हमारा है और ये नब्बे परसेंट के बराबर है। अब बताइए वर्क सर्टिफाइड। लीना का कहना है इक्यासी रुपए, दस हजार। एक जवाब सही दिखा मुझे, आजरा का सौ रुपए, अलीशा का सौ रुपए, ग्यारह लाख, पता नहीं क्या क्या बोले जा रहे हैं इसके अंदर।
मैं दोबारा क्वेश्चन क्लियर कर देता हूं, चलो नेक्स्ट पेज पे आ जाता हूं। मान लेते हैं, अब पहले सीधा सीधा सीखते हैं, ठीक है। मैंने वर्क सर्टिफाइड मेरा है, वर्क सर्टिफाइड है मेरा सौ रुपए, और मैंने कैश रिसीव जो करूंगा मैं वो सिर्फ नब्बे परसेंट कैश रिसीव होगा। ये रुपीस है, सौ ही रुपए हैं, और कैश रिसीव मैं नब्बे परसेंट करूंगा, तो मुझे बता सकता है कोई बच्चा के कैश रिसीव का अमाउंट कितना होगा रुपीस में? कैश रिसीव का अमाउंट कितना होगा? मेरे सामने जो क्वेश्चन है सिर्फ उसका जवाब दें, जो पीछे हमारा सवाल था उसको कोऑर्डिनेट ना करें। अब सभी का जवाब आया सर इतने आसान सवाल पूछने की आवश्यकता ही नहीं थी, सिर्फ नब्बे रुपए आपको मिलेगा। अब इसी को ये कहानी आपको थोड़ा सा मैं ट्विस्ट बना के दिखाता हूं। मेरा कैश रिसीव जो हो चुका है वो हो चुका है नब्बे रुपए। कैश रिसीव कितने रुपए हो चुका है? नब्बे रुपए। और वर्क, ये वर्क सर्टिफाइड जितना भी था हमें नहीं पता कितना था वर्क सर्टिफाइड, ये वर्क सर्टिफाइड का 90 परसेंट हमें मिल चुका है। वर्क सर्टिफाइड का 90 परसेंट कैश रिसीव मिल चुका है। तो मुझे बताइए वर्क सर्टिफाइड कितना रहा होगा कि उसका 90 परसेंट हमें नब्बे रुपए मिल चुका है। तो वर्क सर्टिफाइड का कितना रहा होगा? सर मैं अभी आया हूं, मुझे दोबारा बता दो। अब सभी बच्चों का लगभग लगभग सही जवाब आया कि सर कितना रहा होगा, सौ रुपए। अब इसी सौ रुपए को एक और सवाल पूछा जाएगा। इस सौ रुपए को पता है हमने कैसे निकाला? कैसे निकाला? हमने निकाला work certified is equal to cash receive into में हंड्रेड और डिवाइडेड बाय नाइनटी। कुछ ऐसा कुछ ये हमने दिमाग में कैलकुलेशन लगाया है, नहीं लगाया पता नहीं, लेकिन ऐसे होगा ये। तो अगर सर ये फॉर्मूला लगाओ तो यही आएगा जी सर, नब्बे इंटू में सौ डिवाइडेड बाय नब्बे, तो देखो आ गया ना हमारा। चलो एक सवाल और पूछ लें। कैश रिसीव मेरा अगर है 360, कैश रिसीव 360 है जो कि 90 परसेंट है हमारा किसका सर, वर्क सर्टिफाइड का। तो मुझे बताइए वर्क सर्टिफाइड का अमाउंट क्या होगा, जल्दी जल्दी बताइए अब वर्क सर्टिफाइड का अमाउंट क्या होगा। आफरीन ने जवाब दिया सर चार लाख, समर्थ का भी है चार लाख, तीन लाख छियानवे हजार। युवराज आपका गलत जवाब है।
चार लाख एकदम इसका सही जवाब। कैसे निकाला सर चार लाख, मुझे तो समझ ही नहीं आ रहा। भैया फॉर्मूला लगाया ना, ये वाला सिंपल सा एक फॉर्मूला बना दिया ना आपके लिए। और जो बच्चे मैथमेटिक्स मेरे से अच्छे से जानते हो आप, तो आपने इस टाइप के चीजों को बहुत सॉल्व किया है। तो सर फॉर्मूला क्या लगाया आपने, सिंपल करा सर तीन लाख साठ हजार और तीन लाख साठ हजार को इनटू में सौ, क्योंकि कैश रिसीव और डिवाइडेड बाई ये नाइन्टी परसेंट के बराबर है तो डिवाइड नाइन्टी करा तो चार लाख रुपए आपने निकाल के दिखा दिया ये आंसर। एक और सवाल पूछते हैं, मान लो तीन लाख बीस हजार हमें कैश रिसीव हुआ है जो कि 80 परसेंट ऑफ वर्क सर्टिफाइड है, तो मुझे बताइए वर्क सर्टिफाइड कितना होगा? मुझे बताइए वर्क सर्टिफाइड कितना होगा? नब्बे डिवाइड सौ नहीं होगा, सौ डिवाइड नब्बे होगा। अच्छा हाँ, अच्छा पूरा कैलकुलेशन बताया। अब इसका बता दो जवाब, इसका क्या आएगा, इसका क्या आएगा। अभी जो जवाब देंगे बच्चे मैं ये कंसीडर करूंगा कि इसका जवाब आया है। अभी भी बच्चों ने चार लाख जवाब दिया, क्या बात है, दोनों सवाल का सेम आंसर बिल्कुल सेम ही होगा। कैसे निकाला सर इसका चार लाख? तीन लाख बीस हजार और इनटू में हंड्रेड डिवाइड बाय जितने परसेंट के इक्वल है उससे डिवाइड किया, दैट इज एट्टी से डिवाइड कर दिया तो कितना हो गया हमारा चार लाख। क्या ये बात समझ में आई? चलिए अगर ये बात समझ में आ गई तो अब मेरे क्वेश्चन का जवाब मिल जाना चाहिए। क्वेश्चन कहता है कि मेरा कैश रिसीव जो है वो है तीन लाख साठ हजार और वर्क सर्टिफाइड नाइन्टी परसेंट के बराबर था, तो बताओ मेरा वर्क सर्टिफाइड कितना होगा। मैंने वैसे आपसे निकलवा लिया तो आप सभी का जवाब होना चाहिए सर वर्क सर्टिफाइड तो चार लाख रुपए होगा। तो ये टोटल हो गया चार लाख दस हजार। किसी बच्चे को इसमें कोई दिक्कत कोई परेशानी तो बता दीजिए मुझे, किसी स्टूडेंट को कोई दिक्कत कोई परेशानी तो बता दीजिए यहाँ। समझ में आ गया ये? चलिए सर, यानी हमने क्वेश्चंस को पूरा का पूरा टेंटेटिवली ले लिया है। अब यहां पे क्या निकालोगे सर, क्या निकालोगे ये बता दो सर। हम क्या निकालेंगे, यहां पे निकालेंगे हम सर सरप्लस, टू साइड में निकालेंगे सरप्लस, टू साइड में निकालते हैं सरप्लस। क्या सरप्लस आता है? चार लाख दस हजार, पांच हजार, पंद्रह हजार, चार लाख तीस हजार, और यहां भी आ गया चार लाख तीस हजार, माइनस में पचास हजार, माइनस में तीन लाख और माइनस में बीस हजार। सर ये जवाब निकल के आया साठ हजार।
ये जवाब आया साठ हजार। सिद्धार्थ ने भी बता दिया सर साठ हजार। क्या सबको समझ में आया कि ये साठ हजार रुपए हमारा आ गया? हर बच्चे को क्लियर है ये साठ हजार कैसे आया? अब हम इस प्रॉफिट में से कितने मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी बन सकता है कि ये हमारा प्रॉफिट है, चलिए इसको समझते हैं। इसको समझने के लिए हमारा मैक्सिमम पॉसिबल, मैक्सिमम पॉसिबल, यहां पे दो पॉसिबिलिटी है सर, यहां पे दो पॉसिबिलिटी है सर। क्या दो पॉसिबिलिटी है? पॉसिबिलिटी नंबर वन, आपका एक तरीके से इस प्रॉफिट को पता है क्या नाम दूंगा मैं, इस प्रॉफिट को मैं नाम दूंगा नोशनल प्रॉफिट। नोशनल प्रॉफिट नाम दे रहा हूं इसको मैं कि ये प्रॉफिट हो गया है एक तरीके से समझाने के लिए, आपने लिखना नहीं है नोशनल प्रॉफिट। और तो यानी हमारे पास एक तो नोशनल प्रॉफिट आया है सर, ये नोशनल मतलब नाम मात्र का प्रॉफिट या निकाला गया प्रॉफिट बता देते हैं, या मैं इसको अगर बोल दूं और सिंपल भाषा में समझा देता हूं, इसको हटा देते हैं नोशनल, नहीं तो आप पूछ पूछ के जान खा जाओगे नोशनल में। मैं सिंपल बता देता हूं, कैलकुलेटेड प्रॉफिट, ठीक है, इसको मैंने अपनी मर्जी से नाम दिया, दैट इज कैलकुलेटेड प्रॉफिट। तो सर एक हमारा होगा कैलकुलेटेड प्रॉफिट जिसके ऊपर हमें कुछ पॉसिबिलिटी बताना है, इसको नाम दे दिया हमने कैलकुलेटेड, तो आप समझ जाना किस प्रॉफिट की बात चल रही है। और एक प्रॉफिट का नाम देने जा रहे हैं हम sir, that is estimated profit. एक प्रॉफिट का नाम देने जा रहे हैं हम estimated profit, estimated profit, estimated profit, ठीक है ना सर। एस्टिमेटेड प्रॉफिट कौन सा है सर? ये जो आपने यहां निकाला दैट इज एस्टिमेटेड प्रॉफिट।
That is estimated profit. तो सबसे पहले बताओ कितने पॉसिबिलिटी हो सकते हैं हमारे प्रॉफिट के? तो साहब हमारे प्रॉफिट के दो पॉसिबिलिटी हो सकते हैं, एक हो सकता है कैलकुलेटिव प्रॉफिट, एक हो सकता है एस्टिमेटेड प्रॉफिट। पहले तो ये बात समझ लीजिए, क्या आपको ये बात समझ में आ रहा है? एक हो सकता है कैलकुलेटिव प्रॉफिट, यानी जो हमने contract account से निकाला है वो पॉसिबिलिटी बन सकता है। दूसरा पॉसिबिलिटी कौन सा हो सकता है? एस्टिमेटेड, जो कि एग्जाम जो कॉन्ट्रैक्टर पहले ही सोच रहा था दस लाख का हम पैसा लेंगे और नौ बीस में निपटा देंगे, तो दूसरा हमने सोच लिया ये। अब हम प्रॉफिट को या तो प्रॉफिट को हम कैश बेसिस पे मान लें या एक्रूअल बेसिस, दो पॉसिबिलिटी और बन सकती है। अभी मैं समझाऊंगा क्या है। या तो मैं प्रॉफिट को कैश बेसिस पे मान लूं या एक्रूअल बेसिस पे, यानी प्रॉफिट को मैं मान सकता हूं कैश बेसिस या फिर मैं मान सकता हूं एक्रूअल बेसिस। सर ये क्या चक्कर चल रहा है कैश बेसिस और एक्रूअल बेसिस, अभी समझाते हैं। आपने फॉर्मूला देखा क्या था? फॉर्मूला ये था, अगर हमारा जितना वर्क डन होता है, मान लो सपोज वन बाई थ्री इंटू में सरप्लस और उसके बाद इंटू में कैश रिसीव और डिवाइडेड बाय वर्क सर्टिफाइड करते थे। ये पता है क्यों करते थे? क्योंकि हमारा इस प्रॉफिट को कन्वर्जन करना था कि हमारा जितने परसेंटेज हमारा कैश रिसीव हुआ उतने परसेंटेज का ही प्रॉफिट कंसीडर करना है। मतलब सर अभी मान लेते हैं हमारा दस हजार रुपए सरप्लस आया, लेकिन हमें कैश रिसीव कितना हुआ था? नाइन्टी परसेंट ही हुआ है। सवाल में कैश रिसीव कितना हुआ है हमारा? वर्क सर्टिफाइड का नाइन्टी। तो हम भाई जब हमारा दस हजार रुपए सरप्लस आया, ये तो टोटल है, लेकिन हमें नाइन्टी परसेंट कैश रिसीव आया है, तो हमें अपने प्रॉफिट को कंसीडर करना है कितना? नौ हजार। क्योंकि भैया अभी तक हमें जितना पैसा मिला है, क्योंकि हमेशा मालिक क्या करता है, अब मैंने बोला भैया काम कंप्लीट हो गया, कितने का हो गया जी? दो लाख का काम कंप्लीट हो गया। एक काम कर एक लाख अस्सी हजार ले बाद में देते हैं। कम पैसे क्यों? कम पैसे इसलिए भाई एक लाख अस्सी हजार रुपए बाद में देते हैं, मतलब बीस हजार रुपए रोक के रख लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे कंडीशन बताया था मालिक को भरोसा नहीं है ठेकेदार पे और ठेकेदार को भरोसा नहीं है मालिक पे, इसलिए बीस हजार रोक लिए। तो ऐसे सिचुएशन में अगर मैं बहुत वर्स्ट से वर्स्ट सिचुएशन सोचूं कि भैया मेरे इतने पैसे तो प्रॉफिट बन ही जाएंगे, तो उसको बोलते हैं कैश बेसिस पे। एक्रूअल बेसिस का मतलब है कि भैया हमारा सारा का सारा प्रॉफिट हो ही जाएगा, हम मान लेते हैं। तो अगर मैं बोलूं कैश बेसिस में कितना प्रॉफिट मानोगे, तो दैट इज आप कैश बेसिस में मानोगे। अगर मैं बोलूं एक्रूअल बेसिस पे जो पैसा नहीं मिला वो भी प्रॉफिट हो ही जाएगा, तो बताओ कितना मानोगे? एक्रूअल बेसिस पे बताओ मेरे एग्जांपल में कितना मानोगे? एक्रूअल बेसिस पे कितना मानोगे? फटाफट कमेंट में जवाब दो, एक्रूअल बेसिस पे कितने प्रॉफिट मान लोगे आप?
बताइए। दस हजार, बिल्कुल सही। सुप्रिया ने कहा सर दस हजार, बिल्कुल सही जवाब। यानी एक बात तो तय हो गया सर, कैश बेसिस पे और एक्रूअल बेसिस पे। यानी सर कैश बेसिस वाले में हम प्रॉफिट जो मानेंगे दैट इज सीपीएल जो मानेंगे, वहां पे फॉर्मूला क्या अप्लाई होगा सर, वहां पे होगा। अब सबसे पहले कैलकुलेटेड प्रॉफिट में, कैलकुलेटेड प्रॉफिट में हमें यह चेक करना होगा कौन सा फॉर्मूला लगेगा, कौन सा फॉर्मूला लगेगा। सर फॉर्मूला तो तीन चार थे, कौन से तीन चार थे ये देखो मैंने अलग अलग लिखवाया था। यानी ये कितने परसेंट वर्क डन हुआ उस पर डिपेंड करता है। तो सर कितने परसेंट वर्क डन हुआ उस पर डिपेंड करता है, तो वर्क डन कैसे निकाले ये भी तो बता दो। तो वर्क डन हम निकालते हैं सर कैसे, दैट इज हमारा work certified divided by contract price into में हंड्रेड, ये बताता है हमारा कंप्लीशन ऑफ वर्क। तो हमारे इस वाले सवाल में बताओ मेरा कितने परसेंट काम कंप्लीट हुआ। Work certified sir चार lakh, contract price sir दस लाख, इनटू में हंड्रेड, तो कितने परसेंट हुआ, फोर्टी परसेंट काम कंप्लीट हो गया। अगर हमारा फोर्टी परसेंट काम कंप्लीट हो गया तो कौन सा लगाएं, पहला लगाएं, दूसरा लगाएं, तीसरा लगाएं, चौथा लगाएं, बताओ कौन सा लगेगा। फोर्टी परसेंट काम कंप्लीट हो गया तो किस कैटेगरी में फॉल कर रहे हैं आपके सामने देखो ये अलग अलग कैटेगरी है, एक ये कैटेगरी है, एक ये, ये बिल्कुल याद होना चाहिए आपको, ये एग्जाम में बच्चा यही भूल जाता है। बताओ कौन से वाला लग रहा है कैटेगरी, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। हमारा चालीस परसेंट कंप्लीशन हुआ, सभी बच्चों का कहना है लगभग लगभग सर दूसरा लग रहा है, क्योंकि दूसरे में क्या है सर पचास, पच्चीस से पचास के बीच का, तो चालीस तो इसी के बीच में आएगा। तो यानी सर चालीस परसेंट में हमारा दूसरे में वन बाई थ्री वाला पार्ट है। तो आ जाइए सर, यानी यहां पे कैसे निकालोगे सर, वन बाई थ्री इंटू में सरप्लस इंटू में cash receive divided by work certified, ये फॉर्मूला लगाएंगे हम अगर हम कैश बेसिस अकाउंटिंग मान रहे हैं। सर अगर एक्रूअल मानोगे तो क्या लगाओगे, तो वन बाई थ्री इंटू में सरप्लस, सारा ही प्रॉफिट हमारा है, बस इतना ही फॉर्मूला लगेगा अगर आप एक्रूअल मान रहे हो तो। समझे बात, क्योंकि जो हम cash receive divided by work certified करते हैं वो परसेंटेज में कन्वर्ट होता है। जैसे मैं कर दूं सर तीन लाख साठ हजार डिवाइडेड बाय चार लाख, तो इसको आप काट पीट करोगे तो नब्बे परसेंट ही तो आएगा।
ठीक है ना। तो इसलिए यहाँ पे ये बन गया। तो पहले सरकमस्टांसेस यानी पहला पॉसिबल, जनरली हम ये वाला फॉलो करते हैं जब एग्जामिनर चुपचाप रहता है तो हम इसको करके दिखा देते हैं कि यही है जी हमारा आंसर। लेकिन जब एग्जामिनर बोल रहा है अब इसमें तो हमें बताना पड़ रहा है। सर यहाँ पे आंसर क्या आएगा सर, वन बाई थ्री इंटू में सरप्लस आपने बताया था साठ हजार निकला था पीछे क्वेश्चन में, इंटू कैश रिसीव आपने बताया था सर तीन लाख साठ हजार है क्वेश्चन में, डिवाइडेड बाय वर्क सर्टिफाइड कितना है सर चार लाख है। इसको सॉल्व कर दीजिए, क्या आ गया, सॉल्व करिए क्या आ गया, साठ हजार तीन यानी अठारह हजार, ये आ गया अठारह हजार। जब एग्जामिनर क्वेश्चन में कुछ नहीं बोलता तो हम यही वाला फॉलो करते हैं और यही हमारा मेन होता है। तो अभी फिलहाल के लिए मैं इसमें लिख देता हूं सर, यहां पे बाय साइड में सरप्लस, बाय साइड में सरप्लस कितने सरप्लस सर साठ हजार। सर जितना पार्ट प्रॉफिट में जाएगा फॉर्मूले वाला, तो उसको मैंने नाम दिया CPL, costing profit and loss, तो फॉर्मूले वाला कितना आया अठारह हजार, और बाकी का पार्ट हम प्रॉफिट नहीं मानते उसे कहां भेज देते हैं, वर्क इन प्रोग्रेस रिजर्व में, wip reserve में। तो कितना आएगा सर साठ हजार, और ये भी आ गया साठ हजार, और साठ हजार क्या आ गया to sir wip reserve, कितने आ गए सर बयालीस हजार। तो पहली पॉसिबिलिटी तो ये बनती है कि भैया आप अठारह हजार सीपीएल में ले जाओ, बाकी वर्क इन प्रोग्रेस में ले जाओ। पहली पॉसिबिलिटी ये बन रही है हमारी। पहले देख लीजिए यहां तक कोई डाउट, पहले यहां तक किसी बच्चे को कोई डाउट, तो फिर मैं दूसरी एक्रूअल बेसिस वाली पॉसिबिलिटी बता दूं। सर बता ही देते हैं एक्रूअल बेसिस वाली पॉसिबिलिटी। सर एक्रूअल बेसिस में क्या होगा सर, एक्रूअल बेसिस में होगा वन बाय थ्री इंटू में सिक्सटी थाउजेंड, उसके आगे तो कुछ है नहीं। यहां पे पॉसिबिलिटी बनती है कि आप अपने प्रॉफिट को कितना मान लो बीस हजार। इसने बोला कि ऑल पॉसिबल बताइए कि प्रॉफिट कितने बनेंगे। एक तो अठारह हजार की पॉसिबिलिटी बन सकती है सर, लेकिन अगर आप एक्रूअल बेसिस सोच रहे हो, आपका मालिक बहुत अच्छा है, पैसे डूबेंगे ही नहीं, तो आपके कितने बन सकते हैं बीस हजार। ये कब, जब आपने प्रॉफिट निकाला है उस बिहाफ पे। अब सर एक अंदाजे वाले से भी दो पार्ट हो सकते हैं। अंदाजे में आपका जो भी प्रॉफिट निकला था उसके भी दो पार्ट हो सकते हैं सर। सर अंदाजे में कितना आया था एस्टिमेटेड, एस्टिमेटेड कैसे निकाला था आपने सर, एस्टिमेटेड कैसे निकाला था बताओ सर। contract price था हमारा कितने का, और हमारा कंप्लीट यानी हमारी कॉस्ट कितनी लग जाएगी, यानी सर एस्टिमेटेड प्रॉफिट आ गया। अब सर इस अस्सी हजार पे भी सवाल खड़ा होता है कि पूरा अस्सी हजार अगर आप कैश बेसिस मानते हो, एक हो गया कैश, एक हो गया एक्रूअल, एक हो गया कैश, एक हो गया एक्रूअल। यानी सर ये प्रॉफिट तो हो गया एक अंदाजे से, ये प्रॉफिट तो आपका हो गया एक अंदाजे से। पहले यहाँ तक देखिए, यानी हमारा सर यहाँ पे प्रॉफिट कितना हो रहा है, प्रॉफिट कितना हो रहा है अंदाजे से हमारा पूरा काम कंप्लीट करने में अस्सी हजार का प्रॉफिट होगा। अगर हम एक्रूअल बेसिस पहले करते हैं, एक्रूअल बेसिस मानेंगे तो भैया जितना वर्क डन किया है उतना ही तो पैसा मिलेगा। अब बताओ वर्क कितना डन किया है, आपको पूरे कॉन्ट्रैक्ट में कितना मिलना है अस्सी हजार। अब जितना वर्क डन किया है उतना प्रॉफिट मानो। तो अगर एक्रूअल बेसिस पे हम चले तो साहब अस्सी हजार जो प्रॉफिट है ये तो पूरा बताओ कितना है, पूरे कॉन्ट्रैक्ट का वर्क डन कितना है, only ninety percent, sorry work done कितना है फोर्टी परसेंट, कितना है हमारा फोर्टी परसेंट। तो अगर हमने चालीस परसेंट ही काम किया है महाराज तो चालीस परसेंट का हमें कितना मिलेगा बत्तीस हजार। एक ये पॉसिबिलिटी हो सकता है कि हम अपने प्रॉफिट को कंसीडर कितना कर लें, अगर एस्टिमेशन बेसिस पे चलते हैं तो हम कितना कंसीडर कर लें सर बत्तीस हजार। लेकिन और कंजर्वेटिव हो जाओ आप, क्या पता बत्तीस हजार तो प्रॉफिट होगा लेकिन वो तो नाइन्टी परसेंट ही कैश देगा हमें, तो नाइन्टी परसेंट मान ले। तो ऐसे सिचुएशन में क्या पॉसिबिलिटी निकल के आएगी सर, ऐसे सिचुएशन में निकल के आएगा अस्सी हजार तो है, इसका फोर्टी परसेंट तो हमें मिल जाएगा, लेकिन सर इसका भी नाइन्टी परसेंट हमें मानना पड़ेगा, that is cash receive work certified, यानी नाइन्टी परसेंट मानना पड़ेगा जो कि पैसा मिलेगा। दैट इज कितने हो जाएँगे ये बत्तीस हजार का नाइन्टी परसेंट, नाइन्टी, अट्ठाईस हजार आठ सौ, अट्ठाईस हजार आठ सौ। सर कितने पॉसिबिलिटी बने सर, चार पॉसिबिलिटी बने जो कि आपको किताब में थोड़े से अलग-अलग तरीके से करके दिखाया गया है, तो आपको कंफ्यूज नहीं हुआ। लेकिन हमें एग्जामिनर को ये working as a working note as a अलग से करके बताना है, लेकिन अकाउंट के अंदर, अकाउंट के अंदर तो आपका कौन से वाला चलेगा सर, यही वाला चलेगा जैसे कि मैंने दिखाया हुआ है अकाउंट ये डन, और इसके अलावा जो किया है वो एज अ वर्किंग नोट में किया है। बताइए कोई दिक्कत सर? वीडियो पॉज हो गई है, वीडियो को एक बार फटाफट से आप ऐसा करें एप्लीकेशन क्लोज करके दोबारा चालू कर लें। मैं रिफ्रेश भी कर देता हूं फटाफट से। चलिए सर रिफ्रेश कर दिया। सर दोबारा समझा दो एक बार ये।
दोबारा समझा दे। अब हमारे प्रॉफिट को ध्यान से सुनो, मैं एक बार क्विकली बता देता हूँ। हमारे प्रॉफिट यहाँ पे दो टाइप के बन गए। दो टाइप के कौन से बन गए? एक बन गया कैलकुलेटेड प्रॉफिट, जो कि कहाँ से निकाला हमने? अकाउंट से निकाला साठ हजार रुपए। कैलकुलेटेड प्रॉफिट लिख ही देता हूँ, कितना निकला था सर हमारा? साठ हजार। और दूसरा प्रॉफिट बन गया एस्टिमेटेड। एस्टिमेटेड कैसे निकाला था? क्वेश्चन में पहले ही बता रहा था, दैट इज कितना था हमारा? Eighty thousand. अगर हम बात करें कैलकुलेटिव प्रॉफिट पे, तो यहाँ पे एक तो फॉर्मूला बेस हम निकालना सीखते ही थे, लेकिन अगर हम एक्रूअल बेस मान ले, जैसे मैंने बताया एक्रूअल बेस में आपको यहाँ पे कैश का परसेंटेज का बेसिस पे नहीं चलना, तो सिंपल फॉर्मूला हो जाता है वन बाई थ्री। जो आपने फॉर्मूले में यहाँ पे किया हुआ है ना, आपका वर्क सर्टिफाइड, वर्क सर्टिफाइड, तो ये सभी क्या डिफाइन करता है? ये बताता है कि आप कैश बेसिस पे ये प्रॉफिट जो कर रहे हैं हम किस बेसिस पे लेके चल रहे हैं। अगर कैश बेसिस ना पूछा जाए तो ये जो साथ साथ में लगाया ये लगाने की कोई आवश्यकता ही नहीं होगी, ये लगाना ही नहीं पड़ेगा। तो एक तो कैश बेसिस पे हमने ये निकाल दिया। एक्रूअल बेसिस में मैंने कहा जैसे वर्क सर्टिफाइड वाला पॉइंट हट जाएगा, तो यहाँ पे वर्क सर्टिफाइड वाला पॉइंट हटा दिया, वन बाई थ्री सरप्लस ले लिया। सर वन बाई थ्री क्यों लिया? क्योंकि हमारा वर्क डन फोर्टी परसेंट था और फोर्टी परसेंट पे वन बाई थ्री वाला पार्ट ही लाई कर रहा था, तो उसके अकॉर्डिंग हमने यहाँ निकाल लिया। समझ में आई बात आपको? अब एक हो गया सर एस्टिमेटेड प्रॉफिट। एस्टिमेटेड को भी दो भाग में बांट देंगे, कैश बेसिस और accrual basis. Sir estimated profit अस्सी हजार है। अस्सी हजार कब मिलेगा? जब आपका काम कितना कंप्लीट होगा, हंड्रेड परसेंट डन करोगे, पूरे कॉन्ट्रैक्ट पे मिलेगा ना। तो अगर आप हंड्रेड परसेंट काम डन करते हो और आपको अस्सी हजार मुनाफा होगा, तो अभी तो आपने कितने परसेंट काम डन किया है? सिर्फ चालीस ही डन किया है। तो चालीस अगर आपने अभी डन किया है, फोर्टी परसेंट ही डन किया है, तो आपको कितना मिलना चाहिए कायदे के हिसाब से देखा जाए तो, रूल के हिसाब से देखा जाए तो सर, तो उस केस में हमें मिलना चाहिए सर बत्तीस हजार। उस केस में क्या मिलना चाहिए सर? बत्तीस हजार। और अगर आप उसी को कैश बेसिस पे कन्वर्ट हो जाएगा तो मालिक हमेशा हमें क्या करता है सर, जितना काम करते हैं उतना पैसा नहीं देता है। तो बत्तीस हजार हम कमाते हैं तो मालिक बोलता है हम नब्बे परसेंट ही तुम्हें देंगे अभी, तो उसने नब्बे परसेंट दिया है तो उसका नब्बे परसेंट के हिसाब से एक पॉसिबिलिटी बन गई। तो कितने पॉसिबिलिटी बन गई सर? चार पॉसिबिलिटी बन गए। सर एक बार क्वालिटी चेंज कर लो, एक बार देखना वीडियो पॉज हो रही है क्या? सर आ गया, ओके। पहले बताइए, आपके सामने सवाल है, किसी को भी कोई डाउट इस सवाल में तो आप मेरे से पूछ सकते हैं। आपके सामने सवाल है और सवाल का आपके सामने ही क्या है, ये जवाब है। और ये जवाब जो इतना सारा किया है मैंने भारी भरकम, वो पता है किसके लिए किया है? सिर्फ इस लाइन के लिए किया है, इस लाइन के लिए किया है, इस लाइन के लिए, इस लाइन के लिए। Figure credit profit and loss जो मैंने ये मार्क किया है, सिर्फ ये लाइन ना होता तो हमारा क्वेश्चन यहीं समाप्त हो जाता, यहीं खत्म हो जाता, कुछ भी नहीं करना था। ये लाइन जोड़ दिया इसलिए हमें एग्जामिनर को ये एक्स्ट्रा पार्ट करके बताना पड़ा। अगर किसी बच्चे को विजुलाइज नहीं है तो मैं थोड़ा मिनिमाइज कर देता हूं इसको, मिनिमाइज थोड़ा सा रिड्यूस कर देता हूं साइज को। सर क्लियर है तो ठीक है सर, आगे बढ़ा जाए क्वेश्चन में। सर देखिए अब ध्यान से सुनिएगा जो चीजें मैं बताऊंगा, क्योंकि हम सोच रहे हैं थोड़ा फास्ट फास्ट को सिलेबस को लेके चलें। एक ये क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को ऑलरेडी मैंने कर दिया है, आपके लिए ये होमवर्क में है। दो कॉन्ट्रैक्ट वाला मैंने कर दिया है, आपके लिए ये होमवर्क में बहुत अच्छे से बताया हुआ है। आप पहले खुद सॉल्व करेंगे, नहीं तो इसकी वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड कर दी गई है आपके एक्स्ट्रा क्वेश्चन वाले फोल्डर में, ठीक है। आगे बढ़ जाइए सर, ये भी क्वेश्चन आपका होमवर्क में है, ये भी क्वेश्चन आपका होमवर्क में है और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, और ये भी आपका वीडियो रिकॉर्ड कर दिया गया है। आपको इसको पहले समझ, पहले इस, इस वाले क्वेश्चन में आप पहले वीडियो देखिएगा, वीडियो देखने के बाद सेल्फ करने की कोशिश करिएगा। सर ये भी क्वेश्चन आपका होमवर्क में है, जो जो होमवर्क लिख रहा हूं, जो रेड से है वो सारा होमवर्क में, और इसके सर आपको ऑलरेडी सारे के सारे सॉल्यूशंस मिल जाएंगे। ये क्वेश्चंस मैं कराऊंगा, उसकी चिंता करने वाली बात नहीं है, ये मैं करा दूंगा नेक्स्ट क्लास में। ये वैसे आपको होमवर्क दे दिया जा सकता है, आप ट्राई करिएगा, नहीं होगा तो ये क्वेश्चन मैं कराऊंगा। सर ये क्वेश्चन भी आपका होमवर्क में है, already video has been uploaded. Sir ये क्वेश्चन भी होमवर्क में है, आप प्रैक्टिस करिए और जल्दी जल्दी खत्म करिए ताकि नेक्स्ट वीक में हम न्यू चैप्टर प्रोसेस अकाउंट कर पाए। चलिए ये क्वेश्चन मैं कराऊंगा, ये मैं सेल्फ कराऊंगा, मैं सेल्फ कराऊंगा, मैं कराऊंगा। ये क्वेश्चन शायद हो गया है पहले, एक सात सौ सैंतालीस नंबर, ये मैं कराऊंगा। ये सारे प्रैक्टिकल प्रॉब्लम है, हमने खूब सारे क्वेश्चंस लगा दिए आपके लिए, आपको खूब सारा। आज कौन सा डे है? सैटरडे। चलो अभी ज्यादा होमवर्क नहीं दे रहे आपको, आपको जो मैंने होमवर्क दिया है वो, और सैटरडे वाले दिन आपको सारे क्वेश्चंस होमवर्क में दे दिए जाएंगे, जो मैक्सिमम टॉपिक होगा वो मैं करा दूंगा। और होपफुली ट्यूसडे से हम प्रोसेस अकाउंट शुरू करेंगे। आप लेकिन आपका ये चैप्टर तभी कंप्लीट माना जाएगा जो क्वेश्चंस ऑलरेडी मैंने करा के फोल्डर में डाल दिया है, वो सारी क्लासेस देखेंगे तब मानिएगा आपका ये चैप्टर खत्म हुआ है। अदरवाइज अगर आपने वीडियो नहीं देखा तो आप मान लीजिएगा आपका ये चैप्टर खत्म नहीं हुआ है और एग्जाम में आपका रह जाएगा ये चैप्टर।
ओवर कॉस्टिंग करा दो सर पहले, ओवर कॉस्टिंग। देखो जिसका ओवरहेड है, ओवरहेड वाला चैप्टर है तो वो पहले से रिकॉर्डेड लेक्चर्स डाल दिया, आप देख के कर सकते हो, सिंपल सा टॉपिक है। बाकी मैं ये पहले यूनिट खत्म करूंगा, प्रोसेस, फिर प्रोसेस के बाद फिर मैं ओवरहेड पे आ जाऊंगा।